हमारे प्रिय कस्टमर हमें खुशी हो रही है आपको ये बताने में कि आपके शहर में हमारी स्पीड अप कैप टैक्सी सोवेज शुरू हो गई है हम फिर से एक बार हफते के साथो दिन 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध होंगे आपकी सुक्सुविधा और सुरक्षा हमारी मुख्य प्राथमिकता है हमारा न्यू एंड इंप्रूब्ड आप डाउनलोड जरूर करें आशा करते हैं आप हमें जल्द सेवा का मौका देंगे आपकी स्पीड अप कैप टी आपkin के लिक लाम Cory, आपकी प्राथमे सवा हुआते हैं कन्वे रधे last name हमार कर देंगे लड़नी स्वारा यव प्राथम्नों इंप 싸ते हैं स्वार क्षाण एंवा卵 कर दो कर दो कर दो कर दो दो फड़ा है एक सहेली की बर्थरे पार्टी से टैक्सी में लोट रही तन्वी साहू को इस बात की भनक तक नहीं थी कि टैक्सी ड्राइवर के इरादे क्या थे तन्वी का घर पेकप पॉइंट से पेंटारिस मिनिट की दूरी पर था लेकिन उस रात तन्वी घर देर से पहुंची पर दुरूस्त नहीं तन्वी के लिए के लिए कैप बुक किया था तो मेरे सेल पे उसका नाम और नंबर आ गया था यह देखे से अधिधी यार देखना किसका मेसेज है स्पीड अप कैप वालों का ही मेसेज आया है ट्राइवर का नाम नागेश जोहान, मोबाइल नंबर, कैप नंबर, XYH2346, तिमुर गंच, कॉशल सिनेमा सहब वेकाफ, साड़े ग्यारा बज़े साड़े ग्यारा बज़े तक तो हम लो आराम से तीमुर गंच पहुंच जाएगे, तन्वी, तुम्हें टैक्सी में बिठा के आगे निकल जाएगे, ठीक है ना? या, अफकॉस, या, इस परफेक्ट थैंक्स, थैंक्स सुमा सब जब मैं टैक्सी से उतरी थी मेरे घर के पास, तब मैंने टैक्सी का फोटो लिया था, मेरे फोन से क्या शर्माना मेडम, ते फेस तो इदर करो हमारे बीच जो हुआ, वो हमारे बीच है कोई दीसरा जानेगा ना, तो मुझे बुरा लगेगा और मुझे बुरा लगेगा तो फिर तुम्हारे साथ बुरा हुआ हमजी? कोई का मुझे के टास्पता करो ऑशिक, इस कमपनी की उपिस का एडिजास पताकरो संब कुझे कुझे व्यूंग ती लिए हम व्यूंग व्यूंग सब्सक्राइब सबसे पहले आपको अपना इमेल आईडी या फोन नमबर और पासवर्ड एंटर करके लॉगिन करना होता है एक बार आपने लॉगिन कर दिया तो आप अविलिबिटी स्टेटस देख सकते हैं उसके बाद बुकिंग करके बुकिंग स्टेटस टैक्सी की पेमेट आपने की थी? नो सर, आक्चली इस एप्लिकेशन में मेरी क्रेडिट कर डिटेल्स ओलिडी लूड़ड है तो जैसे ही टैक्सी पैसेंजर को ड्रॉब करती है मुझे मेसेज आ जाता है कि वो अमाउंट मेरे क्रेडिट कर से डिटक्ट हो गई है क्रिमिनल टैक्सी ड्राइवर का फोन स्विच्ट ओफ था टैक्सी कंपनी का ना तो कोई फोन नंबर था और ना ही आफिस का पता बस एक एप याने एक मोबाइल एप्लिकेशन जिसके द्वारा टैक्सी बुक हुई थी अब पुलिस कैसे पूछताच करती इस क्रिमिनल को कैसे ट्रैक डाउन करती फिर एक बार रात के अंधेरे में एक महा नगर में एक शेहरी महिला के साथ एक महा जर्म हुआ था उस रात 27 वर्षे तन्वी साहू अपनी एक सहेली की बर्थरे पाटी से लौट रही थी जुही, जुही सरपाल तन्वी, आदिती और निखिल पहुच चुके हैं और हम लोग भी बस दस मिनट में पहुच रहे हैं तुम कहाँ पे हो? सॉरी यार, बस निकल रही हूँ, तुम हाँ लेट हो गया I hope Meheer is picking you up अरे Meheer का audit चल रहा है, उसका कोई भरोसा नहीं है पर फिर मैं उसे पूच कर देखती हूँ अचा ठीक है, उसको call करो and call me back, हाँ, I'm waiting for your call So sorry sweets, नहीं हो पाएगा, आज लगता है full night है मेरी Okay, okay, अच्छा सुनो, ज्यादा coffee मत पीना और खाना खालेना Okay तुम्हें miss करूँगी I really wish मैं आपाता, अच्छा सुनो, संभाल के जाना, और nickel drop करेगा ना तुम्हें हाँ बबा, अच्छा जाओ तुम अभी काम करो, लव यू, लव यू टू, बाई पिटा मिहर तुम्हारे साथ नहीं जा रहा है तो तुम अकेले जाओगी अरे मॉम मैं अल्यदी निकल गई हूँ, बस थोड़ी ही देर में प्लाश शाइन मॉल पहुच जाओगी बिटा स्यादा देर मत करना हाँ, हाँ मॉम डोंट वरी, स्यादा लेट नहीं होगी, वैसे भी कल काम है ना, बारा सारे बारा बज़ेत तक घर बापस आ जाओगी मैं, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिये, ओके महीर तुम्हारे साथ आ जाता तो अच्छा रहता ना, हाँ मॉम, क्या करें, अब उसे काम भी थो है ना, उससे काम मुझे चिंदा हो रही है देखो बिटा पापा भी कह रहे है उन्हें तुम्हारी चिंता हो रही है अरे मॉम पापा को बोलिये स्ट्रेस बिल्कुल न लेने के लिए वैसे भी मैं कोई डेंजरस एरिया नहीं जा रहे हूं चुई के बर्दे पाटी में जा रही हूं हैपी बैश रेस्टरांट में और निखिल और दिती भी मुझे घर छोड़ देंगे ठीक है आप पापा को बोलिये खाना खाए और सो जाए ओके मॉम सी यू बाई सब कल रात साड़े दस बचे तक हम सब पाटी में ही थे वज़ वजए किया तेने जल्म की कि अभार और पर याज अज अँछी लुए ने फैं अब के और याय साकी अज़न्य हूऀ ने अपरांव बहुत कर दोस्त नहीं कि इस नहीं परनाओ कि इना बहुत। आर। फैनि फैद मैं के अरल मिश्त गया हूंं नहीं करते हैं। SpeedUp का Cool Application! Tanvi, हम लोग तुम्हे तिम्हे तिमूर करेंच तच छोड़ेंगे इसके बाद ये SpeedUp-Cab वाले तुम्हे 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 तख वह तक छोड़ेंगे Safe & Sound on the dot Such a cool app! It is! Done? खाना करो! हाँ, OK! जब हम तिमूर गंश पहुचे हमने तन्वी को वहाँ टेक्सी में बिठाया और फिर हम दोनों भी वहाँ से निकल गए बाई निखेल बाई अधिति बाई टेक केर बाई तन्वी जब है जैसे ही तन्वी टेक्सी में पैठी मेरी उसे बात हुई सब कुछ ठीक ही लग रहा था लेकिन उसके बाद नेखिल और अधिति ने मुझे तिमूर गंश तक ड्रॉप कर दिया है तो फिर किससे इश्क है वेल एक लड़की कल शाम को मिला बताता हूँ अभी काम ख़तम करूँ ओके ओके चलो बाई लव यू जिट्टो सरम लगातार फोन किये जा रहे थे पहले कुछ दे रिंग जा रही थी पर कोई रेस्पॉंस नहीं था उसके बाद तो फोन स्विच्ट ओफ आ रहा था सुनिये मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है तन्वी का फोन स्विच्ट ओफ आ रहा है तन्वी जी एक्सी में बैठने के बाद एक्जेक्ली क्या क्या हुआ था आपके से दिन भर हाई प्रेशर जॉब फिर बर्थरे पार्टी तन्वी साहु ठकी हुई थी टैक्सी में बैठने के बाद उसकी आँख लग गई उसे कोई खबर नहीं थी कि उस टैक्सी ड्राइवर की आँखें तब से उस पर थी जब से उसने टैक्सी में कदम रखा था नीद में खोई तन्वी को पता ही नहीं चला कि कब टैक्सी ड्राइवर नागेश चाहान की बदलती नियत ने टैक्सी के रास्ते का रुख भी बदल दिया था मुझे पता ही नहीं चला में कब सो गई पर फिर मुझे कुछ अजीब सा लगा और मैं उठ गए और उस आदमी का चहरा उसका चहरा यह कहा लेकर आयो तो मुझे मैंडम जी ज्यादा फड़ पड़ा होगी तो जान से मार डालेंगे मुझे जाना दो विल्कुल जाने देंगे मैंडम जी बस अब शोर मत मचाओ और एक रिक्वेस्ट है हमारी वो पूरी करगे रिक्वेस्ट? केस रिक्वेस्ट? किसी अच्छी कंपनी में नोकरी करती हूंगी ना आप? तौर्ण तो बॉइफ्रेंट शॉइफ्रेंट भी होगा ना आपका क्या कह रहे हो तुम? इससे तुहारा क्या मतलब? तुम आपसे आप करके बात कर रहे हैं और आप हमें तुम कह रहे हो कलत पाद तो बॉइफ्रेंट है अपका? मंगेतर है क्या बात है मैडम जी अब लाइसेंस मिल जया आपको मैडम जी आप जो मंगेतर जी के साथ करती है ना वो हमारे साथ करती है कोई नहीं सुनने वाला हमारे अलावा या मैडम जी तो चिलाओ मत शोर शराबा पसंद मुझे आप रिक्वेस्ट पूरी कीजी और घर जाईए यह तो आप ही बताईए कैसे मारना पसंद करेंगी ऐसे ही मार डालेंगे आप तो मैडम शुरू करें करें दूंच आपके अपने फोन पे मिस्टकॉल कर दिया है अब आपका चैरा हमारे दिल में और आपका नंबर हमारे फोन में इस्टोर अचुका है करें गलती से मूँ खोलाना अब खर पहुंच जाएंगे सिधा जिन्या से डिलीट कर देंगे आपको मुझे किसी से कुछ नहीं काई मुझे का एचिवा मैं है मुझे का एचिवा मैं है मुझे का मैंने लास्ट में ही से बात की थी तो मेरे कॉल लिस पर लास्ट कॉल नंबर में आया मेर, मेर जल्डी घर आजाओ कुछ हुआ है ऐसा भी क्या हुआ मैडम जी आपको तो बड़े मज़े आए आपने किसी मेर को नहीं मुझे फोन मिला है अला था ना नंबर इस्टोर हो चुका है रोक क्या शर्माना मेडम ले फेस तो इदर करो हमारे बीच जो हुआ वह हमारे बीच है तो मुझे पुरा लगेगा मुझे पुरा लगेगा तो फेर तो मारे साथ बुरा होगा मुझे कर दो कर दो कर दो तन्वी को टेक्सी में बिठाने के बाद मैं और मेरी फियॉंसी अधिती लॉंग ड्राइब पे गए थे यार ये स्पीड अप कैप से मेसेज आया है अमाउंट डिड़क्ट हुआ है इतना लेट यार तन्वी को तो एक घंटा पहले घर पहुंचाना चाहिए था देखो हलो तन्वी कहा हो तुम हलो निके हम सब तन्वी के साथ सहमत थे कि ये मामला जल्द से जल्द पुलिस में रिपोर्ट होना ही चाहिए सर्फ, मैंने टेक्सी का नंबर आर्टियो को दिया है एक गंडे में गाड़ी की रेजिस्ट्रिशन डीटेल्स में लेगी लेकिन एक बाद मुझे बड़ी अजीव लग रहे है एक टेक्सी सर्वीज अपनी वेफसाइट पर अपना एड़र्स क्यों नहीं दे रहे है निखल तुम्हे काम लाँ एक टेक्सी बुक करो इस पुड़कर एपकर एपसे उनसे गो कि मुझे नगर बाइपास से पीक अप है अभी? अभी टेक्सी आएगी तो जाहिर सी बात है उसके साथ उसका ड्राइवर भी आएगा और ये ड्राइवर हमें कमपनी के माली को तक ले जाएगा जिने अपना एड़र्स देने में श्रम आ रही तन्वी जी आपको मेडिकल एफजामनेशन के लिए जाना होगा जी सब मैं तैयार हूँ मैं उस हर चीज के लिए तैयार हूँ जो उस आदमी को हमीशा के लिए बंद करते हैं ऐसे लोगों को खुला गुमने का कोई हक नहीं है सब बुकिंग हो गई है पंदरा मिनट में स्पीड अप कैब यहां होगी बस एक बार यह टैक्सी आ जाए इसका इमिटर हम किराएंगा तन्वी जी आप एक बहादू लड़की हैं समझदारी आधिर लड़ाय तो आप जी चुके हैं जो हमारे पास है बाकी के आधिर लाए हम आपके लिए जीते अब शुरू हो गई खोज टैक्सी ड्राइवर नागेश चौहान की यह खोज इंटरनेट के सर्च इंजन्स पर की जाने वाली खोज से अलग थी पुलिस के पास सिर्फ एक ही सुराग था वो भी एक ऑनलाइन वेब एड्रेस स्पीड अप कैप कंपनी का जहां से उनका मुबाइल एप्लिकेशन डाउनलोड होता है लेकिन असली दुनिया में किसी क्रिमिनल को सर्च करना उसे डाउनलोड करके कानून के फोल्डर में ले आना उतना यूजर फ्रेंडली नहीं होता चल भारा क्या बात है साब नागेश चौहन का है नागेश चौहन साब मैं किसी नागेश चौहन को नहीं जानता हूँ शायद आपको गलत फोनी होई मैं तो एक मामूली टेक्सी ड्राइवर हूँ साब वो भी टेक्सी ड्राइवर है लेकिन इस वक्त हमारे लिए गएर मामूली है तुम इस्पिड़ अप के लिए काम करते हो ना जी साब उन्हींने मुझे यहां बेज़ा है उन्होंने मतलब किनोंने एड्रेस क्या है मैंेजर का नाम क्या है मुझे नहीं पता साब उनके लिए काम करता है और उनका एड्रेस नहीं पता ठानेचर तेरी नानी और उनका एड्रेस तुन्हों यहादा जाएग случай देख, कल रात नागेश चोहन ने एक कांड किया है सीधे सीधे बोल दे, नहीं तो तू भी अंदर जाएगा और तेरे साथ इस्पीडप कैप के मालिक भी साब मैं सचके रहा हूँ ना मैं किसी नागेश चोहन को जानता हूँ ना स्पीडप कैप वालों को मैं भी स्पीडप कैप वालों का रजिस्टर ड्राइवर में वो मुझे मैसेज भेज देते हैं फला फला जगह जाके पिक अप कर लो और मैं चला जाता हूँ साब तुझे इस एपलिकेशन के बारे में किसने बता है मेरा एक ड्राइवर दोस्त है हर यार फोन लगा उसे और भी मिलने के लेपो देखे, सेक्षियले सुल्ट हुआ है यार हरियार, इस साब लोगों को स्पीड़ ड़के ऑफिस का पता चाहिए प्पड़ का आफिस-अ जाए यार हरियार साम में किसी ना जानता हूँ और नहीं स्पीड़ अपका को ऑफिस है हाँ कुछ लोग हैं जो उनका काम देखते हैं एक तरीके से आफिस ही समय दीजिए यह स्पीड़ अपक का ओफिस यह हैं हाँ सर यहीं पर है यह पहला फ्लेट एक बार आया था मैं यहाँ सर यह फ्लेट है जी सर यह स्पीड़ कैप का ओफिस है ओफिस तो नहीं है पर हाँ सब ऑप्रेट यहीं से होता है एनी प्रॉटम सर अगर स्पीड़ कैप के साथ अपने आपको रजिस्टर करना चाहता है तो उसके सारे डीटेल्स के हाँ पर जमा होते हैं तो फिर बुगिंग्स कैसे होता है अप्लिकेशन सर दोनों के ही पास ही अप्लिकेशन डा नोड होती है और जिसे भी ट्राइट से बुग करनी हो वो अपने एक मेसेज फॉरवर करता है वो सेम मेसेज सभी रिजिस्सर के पास जाता है, और उसे जो भी ट्राइवर पिक अपॉइंट के सबसे नजदीक होता है, उसे वो कस्तमर मिलता है सारा चार्जक्शन सिफ एप्लिकेशन से होता है और पेमेन भी direct credit कर से, पैसेंजर के account से debit और company के economic credit और पिर company का profit अलग करने के बाद, बाकिय का पैसा driver के economic credit किया जाता है सा और ज़र हमें तनकों मिलती है हर महिने, सब ही drivers का data collect करने और उसे maintain करने के लिए बस नागेश छउवान का इसका तुम लोग अगाते हमारा काम एक्चली सिफ फाइल करना है मैंदा ओद कओई भी एरा-गहरा जाली character certificate, जाली driving license, जाली address जमा करके सब कुछ जाली देकर तुमारी इस company का ड्रैवर बन सकता है सर, company हमारी का है सर हम तो सिर्फ paper work देखते हैं सर इसका नागेश चोहान जैसे आद्मी को काम पर रखते है और यहां से हजारों मील दूर बैठे तुम्हारे आकाओं को ये भी नहीं वालू कि उनके मुलाजिम यहां पर क्या गुल खिला रहे हैं और शायद उनको पड़ी भी नहीं है उनके ड्राइवर्स रेप करें या मटर उन्हें तो बस अपने कमीशन से बतला तेकिन एक बात वो लोग भूल रहे हैं लोगों की जिन्दगी उनके जस्पात किसी भी अप्लिकेशन से नहीं बतले जा सकते कभी बस में, कभी ट्रेन में और अब टाक्सी में औरतों के साथ होरे रेप के वार्दात कम होने का नाम नहीं लेते हर पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शन के दोरान औरतों की सुरक्षा को एक होट मुद्दा बनाती तो है मगर गाउं और शहर दोनों में बच्चियां, महिलाएं और लड़कियां हिंदुस्तान की आदी आबादी असुरक्षित है रेपेस्ट खुले आम घूम रहे हैं जो ना उम्र देखते हैं ना सामाजिक वर्ग पर हमारा सवाल यह है कि देश का प्रशासन ने सब आखे मूंत कर क्यूं देख रहा है कल राज इसमयला की स्पीड़काप में बलातकार की खबर है पुलिस अभी तक आरोपी तक नहीं पहुंच पाई है और नहीं उनके ओफिस से कोई कॉन्टाक कर पाई है क्योंकि इंडिया में उनका कोई भी रिजिस्टर्ड ओफिस है ही नहीं वैसे दर्शकों की जानकारी के लिए हम ये बता दे कि स्पीड़काप एक अप्लिकेशन बेस टाक्सी सर्विस है जिसे इस दुनिया में कई देशों में ऑपरेट करने की परमिशन नहीं है या परमिशन्स कैंसल कर दी गई है तुम दोनों को हमारे साथ पुलिस्टेशन चलना हो बट सर हम पोई बटबट में पर सिर्फ तुम दोनों कोई नहीं अपने बोसेस को संदेश भेजो की स्पिड़प कैप का कोई भी जिम्मेदार ओफिसर अपने आपको हमारे सामने पेश करें वन एंटर पोल को एक्टिवेट करने में हमें जरा भी तरह नहीं लगेगी समझ रहो ना तुम दोन खान देचलों इने पासिंग बोल करने दोटारा अड्रस लिखा सब्सक्राइब कामगरो से पड़ा पड़ा वेडर्स मुझे मैसेज करो ठीके सब्सक्राइब सर्टीओ से नगे शोन का अड्रस में गिंग गाया गफ अग कि सब बृट का नाग शोहन काई है व प्र शाइबड ही ने रहते आगी अगार्यों अन्हें डिकोर आट्री अपया यहीं चोंग्ड रहता है जिंग फो breaking सब फो श्हां यहीं है थेजिए को तब फ्रेटह ता अपनी घर वाली के साJohn अब प्रता नहीं कहा रहता है अब आगे का एड्रेस भी नहीं दे कर गया ये नागेश एक नंबर का बदमाश और हरामी आग्मी है मतलब? ऐसा कोई गलत काम नहीं होगा तो उसने ना किया हो वैसे आप लोग इस बार उसे क्यों डूल रहे हैं साब? उसने एक लड़की का रेप किया वो तो उसने तब भी किया था कोई नई बात नहीं है साब कुट्टे की दूम है वो कभी सीधी नहीं होगी अर गुट्टे का एक बुरा दिन भी आता है और उसका वो दिन बहुत करेब वैसे अब कामी नहीं गाब पका पता नहीं है साब पर इतना सुना है कि रहला नूर का रहने बार है पर इतना सुना है स्पीरफ कैब रेव केस में आरोपी की शनाक्त हो चुकी है 32 वर्ष ये नागेश चोहान एक हिस्ट्री शीटर है जो पहले भी मॉलस्टेशन और रेव केस में इन्वॉल्ड रह चुका है हमारे सूत्रों से पता चला है कि नागेश चोहान के पास एक पुलीस द्वारा इशू किया गया करेक्टर सर्टिफिकेट है जो उसकी स्पीड़ अप केक्टी फाइल में पाया गया और ये करेक्टर सर्टिफिकेट में उसके पिछले क्रिमिनल रेकॉर्ड का कोई जिक्र नहीं है वो character certificate नकली है हमारे records में कोई ऐसा character certificate जारी नहीं किया गी हमालक से उसकी जाच कर रहे है पर इस वक्त हमारी priority है नागेश चौवान को जल्द से जल्द गिरपतार करके court में पेश करना इसके पहले कि वो शहर से भाग जाए पर चल्द से जित में पाल करें करी यालky पच्वान था और यालक से जो था कि भाए अच्छिए बहुत अंधेरा था मुझे मुझे समझ नहीं आ रहा है कि कारी कहां पाक की थी उसने लेकिन ऐसी ही कोई जगर थी अच्छिए मैं गारी में सुग गई थी इसलिए मुझे यादी नहीं है कि उसने कहां से गारी घुमा ली थी आप सुरी क्यों बोल रहे हैं आप सुरी क्यों बोल रहे हैं सुरी तो वह होगा जिसने गाड़ी नहीं अपनी तक्दीर गुमा ले आप टेंशन मत लेजे अब अमारा असली काम शुरू होता है कि अगेशन का खुछ पता चला साब उसके बारे में तो नहीं इसकी गाड़ी के बारे में पता चला है यहां परवान अगर बाइपास पो उसकी गाड़ी घड़ी है साब कलजे घड़ी है अब सवाल ये था कि क्या नागेश रहला नूर में जाकर छिप गया था या फिर वो अभी शेहर में ही कहीं था जहां पुलिस उसे तुरंट पकड़ सकती थी इस केस को काफी मीडिया अटेंशन मिली फिर एक बार इस केस के कंधों पर वही पैनलिस्ट और पॉलिटीशन्स ने अपनी बंदूख रखकर वही महिला सुरक्षा वाले खाली कारतूश चला है जो आबाद से जादा और कुछ नहीं करते हैं लेकिन इस केस ने उन तमाम सर्विसेज पर सवालिया निशान लगा दिया जो साइबर बेस्ट है और जिनका कोई भी जिम्मेदार ग्राउंड ऑपरेशन नहीं है अब एहम सवाल ये था कि क्या पुलिस नागेश चौहान तक जल्द से जल्द पहुँच पाएगी पुलिस को हिंट मिली थी कि नागेश चौहान ने पहले भी ऐसे जुर्म किये थे क्या हुआ था उन विक्टिम्स के साथ कल रात ग्याना बजे हम आपको दिखाएंगे इस केस का दूसरा और आखरी भाग आपसे फिर मुलाकात होगी ग्राइम पेट्रोल सतर्क में तब तक अपना खयाल रखें सुरक्षित रहें और याद रखें सही वक्त, सही कदम, सतर्क रहें जै हिंद